अयोध्या का मंदिर ढाया किसने? बाबर के सेनापति ने। बाबर कौन था? मंदिर का विरोध किसी प्रकार करना ऐसी जिनकी एक कुत्सित इच्छा रहती है, ऐसे लोग बाबर को मुसलमानों से जोड़ते, गलत बात है। बाबर हिंदुस्तान पर चढ़ आया और सैदपुर नाम के स्थल पर उसने कत्लेआम किया। तब सैदपुर में आदि गुरु प्रथम पातशाह श्री गुरु नानक देव जी विद्यमान थे। उस समय के अत्याचार के वो प्रत्यक्षदर्शी है। और श्री गुरुवाणी के तिलंग महिला एक में उसने, उन्होंने लिखा है कि पाप की बारात लेकर ये बाबर आया और उसने ऐसे कत्लेआम और अत्याचार मचाए कि न हिंदू की न मुसलमान की शर्म रही, धर्म रही। तो किसी का नहीं था, वो अपने देश का था नहीं, अपने देश के राम है जो सबके लिए है, जो उनको भगवान मानते हैं वो उनकी पूजा करते हैं, लेकिन जो भगवान उनको नहीं मानते वो भी अपने राष्ट्र के मर्यादा के प्रतीक उन्हीं को मानते हैं। अपने जीवन से, आचरण से धर्म की मर्यादा का अंकन जिन्होंने किया, ऐसे प्रभु श्री राम है। और इसलिए तो मोहम्मद इकबाल ने भी प्रभु श्री राम को इमाम हिंद कहा। उनका मंदिर नहीं बनेगा तो कैसे होगा? तो स्वाभाविक बात है। लेकिन हिंदू समाज बड़ा श्रद्धालु समाज है, सबके प्रति प्रेम रखने वाला समाज है और सबका सम्मान करके कानून संविधान पूर्वक चलने वाला समाज है। इसलिए तो तीस साल लग रहे हैं। हमने पहले समाज को बताया, भाई वहां रामलला विराजमान है, लेकिन ताले के अंदर है तो ताला खुल गया। उनका एक भव्य मंदिर बनना चाहिए, इसलिए वो मिलना चाहिए। मांग करो, मांग की समाज ने। मामला न्यायालय में गया, लगता है कि न्यायालय की प्राथमिकता है ही नहीं। उस समय भी समय लगा, उस समय भी समय लगा।
तत्कालीन जो प्रधानमंत्री जी थे नरसिंह राव जी, उनको मिलने गए हमारे रज्जू भैया, उस समय हमारे सरसंघ चालक हुए थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जी, लाखों कार सेवक आए हैं, सबकी दिली इच्छा है मंदिर का निर्माण शुरू हो, कार सेवा करने के लिए आए हैं, प्रतीकात्मक कार सेवा से समाधान होने वाला नहीं है। वर्षों से मांग कर रहे, अभी तक सुनवाई तक नहीं होती है, मन में असंतोष है। जो अविवादित जमीन है उसी पर से कार सेवा शुरू करने की अनुमति दिलवा दो। मामला कोर्ट में है, ठीक बात है, कोर्ट से जल्दी निर्णय दिलवा दो, एक दिन पहले निर्णय दिलवा दो। तो हिंदू समाज है, अपने देश को जानता है, अपने देश को मानता है, किसी का शत्रु नहीं है, कानून संविधान का सम्मान करता है, अविवादित भूमि पर कार सेवा प्रारंभ करके समाधानी होके कार सेवा को वापस जाएँगे। लेकिन प्राथमिकता अलग-अलग होती है, अब क्या करें, उनकी नहीं थी, उन्होंने निर्णय को चार दिन बाद तक टाल दिया। इसलिए जो गुस्सा आया उसके कारण जो हुआ सो हुआ। उस गीता प्रबोधिनी एकादशी को जनहित के मामले टालते रहना, टालते रहना, इसमें क्या अर्थ है भाई? एक छोटी सी बात है, निर्णय कर देना है। नीचे मंदिर था, ये स्पष्ट है, वो तो खोद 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 करके देखा गया, पहले लेजर से देखा गया, उससे समाधान नहीं हुआ, इसलिए आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट को बुलाकर इस मामले के दोनों पक्षों के साक्षीदारों को उपस्थित रखकर उनके सामने उत्खनन किया गया और ये पाया गया कि नीचे मंदिर था, उसको तोड़कर ही ऊपर बना है। प्राचीन समय से श्रद्धा तो है ही, वह राम जन्मभूमि है। श्रद्धा को कोई सवाल लगा सकता है क्या? समाज केवल कानून के अक्षरों से नहीं चलता, समाज अपने मन से भी चलता है। दुनिया में सर्वत्र ऐसा है। कानून को उसको भी समझना पड़ता है, समाज भी कानून का सम्मान करता है। लेकिन अगर सत्य और न्याय को आप टालते चले गए और टालते ही रहना है, तो मेरी एक प्रार्थना है कि जितने अपने शिक्षा संस्थान है उसमें से एक अंग्रेजी कहावत को कहने के ऊपर प्रतिबंध लगाना चाहिए, justice delayed is justice denied. ये सिखाना नहीं चाहिए।
अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हमारी प्राथमिक, हम तो अभी तक दस, 2010 में निर्णय आ गया, ये बता दिया गया कोर्ट के द्वारा कि रामलला है, वो लीगल एंटिटी है और वहाँ पर उन्हीं का स्थान है। और फिर भी क्या सोच के किसी ने मांगा नहीं था, बंटवारा भी हो गया। लेकिन निर्णय तो साफ़ आ गया कि ये राम जन्मभूमि है, ये स्थान रामलला का है, कम से कम वहाँ तो मंदिर बनेगा ही बनेगा। तो एक आशा जगी कि चलो भाई, अभी तक न्यायालय टालते रहा टालते रहा, पहले अंग्रेज़ों का था, बाद में स्वतंत्र भारत में अपने लोग भी टालते रहे, लेकिन लगता है कि अब जबान खुल गई है, न्याय की भाषा न्याय बोल रहा है, इसलिए राह देखी गई। जब फिर ऐसा हुआ कि क्या होगा क्या होगा, तब सुना कि एक बेंच बन गई इस मामले का निर्णय करने के लिए, और आशा जगी। और प्रतिपक्ष के वकील ने वहाँ कहा कि इसको टाल दीजिए अगले चुनाव तक। तो बड़े ज़ोर से बेंच में कहा गया कि हम इसको नहीं टालेंगे, हमको इसका जल्दी निर्णय लेना है, चुनाव होना के लिए हम रुकने वाले नहीं है। बहुत अच्छी बात है, मामला राजनीतिक है नहीं, किसी को सत्ता में लाने के लिए या किसी को सत्ता से उतारने के लिए इसको हमने नहीं कहा है, तो चुनाव के पहले इसका निर्णय हो जाए तो मामला खत्म हो जाएगा। और आशा जगी, लेकिन नहीं हुआ। और अब साफ़ ये तो संकेत मिल गया कि ये मामला प्राथमिकता पर नहीं है, तो क्या करना। तो एक पुराना अभिवचन है उस समय के केंद्र सरकार का कि अगर ये पाया गया कि नीचे पहले मंदिर था तो हिंदू समाज की इच्छा के अनुसार इस स्थान का विनियोग हम करेंगे। तो बस फिर अब दूसरी आशा क्या है? यही आशा है, और हम यही कह रहे हैं कि पाया गया है कि वहाँ मंदिर था, राम जन्मभूमि है, रामलला है, उनका ये स्थान है। अब उस पर मालकियत किसकी है, ये अब कोर्ट का निर्णय आएगा नहीं, पहली बात तो, क्योंकि वो प्रायोरिटी में नहीं है। और ये बात बड़ी विचित्र लगती है कि सदियों से जहाँ रामलला विराजमान है, करोड़ों भारत के समाज के श्रद्धाभाजन केवल अपने आप को हिंदू कहलाने वालों के नहीं, अपने आप को अन्य नाम से जानने वाले लोगों के भी श्रद्धा भाजन हमारे प्रभु श्री राम वहाँ पर प्रत्यक्ष विद्यमान होते हुए उनके उस जन्मभूमि के स्थान पर कोई और अपनी मालकियत बता सकता है?
बाकी तो सब लोग बाद में आए, हम भी बाद में आए भाई। श्री राम लला वहाँ पर थे, तब तो हम कोई नहीं थे, तब तो कोई अखाड़ा नहीं था, तब तो कोई वक्फ बोर्ड नहीं था, तब तो कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं था, तब तो कोई कमिटी नहीं थी, उनका स्थान था। हाँ, अगर इसमें से किसी के पास ये है कि उन्होंने उसको हमको दिया है तो बात अलग है। कोई कागज है?